नमुश्कार में उप्रिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है बिहार में अब तक बिहार बोर्ड की छात्राओं को जो की बारहवी पास होती थी उन्हें लापटॉप देने का काम सरकार करती आई है लेकिन अब बारहवी की छात्राओं के अलावा भी दूसरी छात्राओं को सरकार तोफे के रूप में लापटॉप देने वाली है जो इसके तहट बिहार में अनुसूचित जाती और अनुसूचित जनजाती के विद्यार थी अगर इंजीनरिंग और मेडिकल की प्रवेश परिक्षा में सफल होते हैं तो उन्हें सरकार तोफे में लापटॉप देने वाली है इसको लेकर अनुसूचित जाती और अनुसूचित जनजाती कल्यान विभाग की तरफ से प्रस्ताव भी तैयार कर लिया गया है इसके तहट बारहवी के बाद ही महत्वपून प्रवेश प्रतियोगिता परिक्षाओं में सफल होने वाले विद्यार्थियों को इसका लाप मिलेगा राज्यमंद्री परिसित की सहमती के बाद इसको लागू करने का काम किया जाएगा हाला कि ध्यान देने वाली बात यह है कि प्रतियोगिता परिक्षाओं में हिस्सेदारी बिना या सीधे इंजिनरिटिंग मेडिकल में नमांकन वाले विद्यार्थियों को सरकार की इस योजना का फाइदान नहीं मिलेगा यानि किसाफ है कि प्रतियोगिता परिक्षा के जरिये दूस्टे राज्यों के इंजीनिरिंग और मेडिकल कॉलेज में प्रवेश पाने वाले बिहार के अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के विद्यार्थी ही सिर्फ पात रहोंगे यह प्रवेश प्रतियोगिता अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती कल्यान विभाग की चैनित सूची में शामिल होनी चाहिए दूसरे राज़ो सरकार के इंजीनिरिंग और मेडिकल कॉलेज भी इसके तहत शामिल है गौर करने वाली बात यह है कि किन प्रवेश प्रतियोगिता परिक्छाओं के जरिये इंजीनिरिंग में नमांकन पाने वाले विद्यार्थियों को लाप्टॉप मिलेगा इसकी सूचिय भी अनुसोचित जाती और अनुसोचित जनजाती कल्यान विभाग की तरफ से नहीं दी गई है पात्रों के चैन की प्रोक्रिया भी आगामी 23 दिसम्बर को होने वाली उचस्तर ये बैठक में तै होगी सरकार ने उचस्तर से इसकी सैधान्तिक सहमती दे दी है एक अनुमान के अनुसार बिहार में अनुसोचित जाती और जनजाती कल्यान विभाग की प्रस्तावेत योजना का लाब 1800 से अधिक विद्यार्थियों को मिलेगा बात बिहार के इंजिनिरिंग कॉलेज की करे तो इसमें कुल 9000 सीटे है अनुसोचित जाती समुदाई के लिए इनमें से 16% आरक्षित है ऐसे देखे तो इस तरह कुल 1440 सीटे अनुसोचित जाती के लिए अनुसोचित जनजाती के लिए 14 सीटे रिजर्व है इसके अलावा अनारक्षित सीटों पर भी मेधा के आधार पर दोनों समुदाय के विद्यार्थियों का नामांकन होता है दूसरे राज्यों में प्रवेश परिक्षाओं के जरिये भी ये विद्यार्थी नामांकन पाते हैं जुसके बाद ही अब इन शात्रों को प्रोटसाहित करने के लिए सरकार ने यहन नई योजना बनाई है जुसके तहट बिहार में अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के विद्यार्थी अगर इंजीरिंग और मेडिकल की प्रवेश परिक्षा में सफल होते हैं तो उन्हें सरकार तोफे में लापटॉप देने जा रही है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवात है